हेलो गाइस, मैं पीयूष आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल soc8learning पर। आज हम बात करने वाले हैं higher education पर, जो कि ugc NET की यूनिट 10 है। Higher education को लेकर के आप सभी के मन में बहुत सारे डाउट्स होते हैं, तो आज उन सारे डाउट्स को हम क्लियर करते हुए आगे बढ़ेंगे और higher education को बहुत ही अच्छे ढंग से समझने का प्रयास करेंगे। इसके पहले एक वीडियो पहले ही आ चुका है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो अभी जा करके उसे तुरंत देख लीजिए। According to the Ministry of Human Resource Development, जिसका एक डिपार्टमेंट है higher education department, higher education is defined in two ways. Ministry of Human Resource Development, जिसे 2020 की पॉलिसी में बदल करके मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन बना दिया गया है, उसका एक डिपार्टमेंट है जिसका नाम है higher education डिपार्टमेंट। ठीक है, उसने higher education को दो तरीके से डिफाइन किया है। पहला है education which is obtained after completing 12 year of schooling and is pursued for a duration of at least 9 months, यानी कि पहले 12 साल आपकी स्कूलिंग हो, उसके बाद 9 महीने का कोई डिप्लोमा हो या 9 महीने का कोई भी कोर्स होता है, वो क्या कहलाता है, higher education का पार्ट कहलाता है। अगला है after completing 10 year of schooling it is pursued for a duration of at least 3 years. तो 10 तक की पढ़ाई करनी है, उसके बाद 3 साल का कोई कोर्स करना है या फिर 3 साल की कोई डिग्री लेनी है, तो ये भी क्या पार्ट हो जाता है किसका, higher education का पार्ट हो जाता है। तो higher education दो तरीके से होती है, ट्वेल्थ के बाद या तो मिनिमम 9 महीने का कोई डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए या फिर टेंथ के बाद 3 साल की कोई डिग्री होनी चाहिए। Higher education contributes to the national development through dissemination of specialized knowledge and skills. जो higher education होता है वो क्या करता है, कंट्रीब्यूट करता है नेशनल डेवलपमेंट में। किस तरीके से? अगर हम बात करें स्कूल एजुकेशन की, तो स्कूल एजुकेशन हमारे ऊपर क्या होती है, किसी कंट्री के ऊपर लाइबिलिटी होती है। ठीक है, लाइबिलिटी का मतलब होता है कि ये उस देश का उत्तरदायित्व है कि वो स्कूली शिक्षा बच्चों को दे। ठीक है, लेकिन जो higher education होती है ये लाइबिलिटी नहीं होती है, ये क्या होता है, ये हमारा होता है प्रॉफिट एक तरीके से। ठीक है, क्यों? अगर कोई higher education का पार्ट हो रहा है यानी कि वो अपने फील्ड में स्पेशलाइज्ड हो रहा है, और अगर वो अपने फील्ड में स्पेशलाइज्ड हो रहा है तो वो क्या करेगा, देश को कंट्रीब्यूट करेगा किसी न किसी रूप में। ठीक है, तो ये हमारे लिए क्या हो जाता है, ये हमारे लिए नेशनल डेवलपमेंट का बहुत बड़ा सोर्स हो जाता है। तो इसलिए higher education जो होती है वो नेशनल डेवलपमेंट में क्या करती है, अपना योगदान देती है। ठीक है, साथ ही साथ higher education is a key element in demographic dividend. Higher education जो है वो एक की एलिमेंट है डेमोग्राफिक डिविडेंड में। डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या होता है कि 15 से लेकर के 59 वर्ष तक के जो लोग हैं उनका रेशियो कितना ज़्यादा है पॉपुलेशन में, साथ ही साथ जो बर्थ रेट है और जो डेथ रेट है उसका रेशियो कितना कम है। ठीक है, ये होता है हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड।
अगला आता है Indian higher education system which include technical education is one of the largest in the world just after the United States and China. Bharat का जो higher education system है वो दुनिया में वन ऑफ द लार्जेस्ट है, यानी कि दुनिया में कुछ देशों को छोड़ करके सबसे बड़ा सिस्टम हमारा ही है। सबसे बड़ा सिस्टम कहाँ का है? वो है यूएसए का, उसके बाद आता है चाइना का और तीसरे नंबर पर आता है भारत का। ठीक है। Formal education system can be categorise into three parts. Formal education को जब हम बांटते हैं तो थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, primary education, secondary and tertiary education में। ठीक है, इसको लेकर के मैंने पिछली बार एक वीडियो बनाया था, आप वहां जाकर के इसे डिटेल से समझ सकते हैं। ठीक है, tertiary education is a wider term and is higher education plus vocational education. Tertiary education के अंतर्गत दो चीज़ें आती हैं, पहला आता है higher education और दूसरा आता है वोकेशनल एजुकेशन। Higher education और वोकेशनल एजुकेशन में क्या डिफरेंस होता है? जब आप ट्वेल्थ के बाद में स्टडीज़ करते हैं जा करके तो वो आता है higher education का पार्ट, लेकिन, लेकिन जब आप ट्वेल्थ के बाद कोई स्पेशलाइज्ड कोर्स करते हैं तो वो क्या कहलाता है? वोकेशनल एजुकेशन कहलाती है। ठीक है, there are three principal level of qualification higher education as listed below. तीन तरीके से होता है ये। पहला, under graduate level leading to bachelor's degree. जब आप ट्वेल्थ करने के बाद जाते हैं, ग्रेजुएशन करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? अंडर ग्रेजुएट लेवल उसे कहा जाता है, और जो डिग्री हमें मिलती है उसे हम बैचलर डिग्री बोलते हैं। ठीक है, जब आपको बैचलर डिग्री मिल जाती है फिर आप क्या करते हैं? पोस्ट ग्रेजुएट होते हैं, और पोस्ट ग्रेजुएट करने के साथ ही आपको जो दूसरी डिग्री मिलती है उसको हम कहते हैं मास्टर्स की डिग्री। ठीक है, और पोस्ट ग्रेजुएशन करने के बाद लोग क्या करते हैं? रिसर्च करते हैं, जिसके बाद हमें क्या मिलती है? पीएचडी की डिग्री मिलती है। अब बात करते हैं institutions of higher learning and education in ancient India. प्राचीन भारत में higher education के या हायर लर्निंग के कौन-कौन से इंस्टीट्यूशंस थे, अब हम उन पर बात करते हैं। Ancient education system has been very wide in India. In ancient times, there were two education systems such as Vedic and Buddhist. जब हम पूरे इंडियन एजुकेशन सिस्टम को देखते हैं, यानी एंशिएंट से लेकर के मॉडर्न तक, तो हम इसको कई चरणों में बांटते हैं। जैसे अगर हम बात करें एंशिएंट में, तो एंशिएंट में ये दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, वैदिक और बुद्धिस्ट एजुकेशन में। उसके बाद जब हम मध्यकालीन भारत में आते हैं तो वहाँ पर मुस्लिम एजुकेशन के तौर पर ये डिवाइड हो जाता है। उसके बाद जब हम मॉडर्न में आते हैं तो आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद आ जाता है। तो आज़ादी से पहले जो अंग्रेज़ों की शासन व्यवस्था थी उसके दौरान एजुकेशन किस तरीके से डेवलप करती है वो आता है, और आज़ादी के बाद जब भारत आज़ाद हो गया, भारत के आज़ाद होने के बाद कौन-कौन से परिवर्तन एजुकेशन में देखे गए वो इसके अंतर्गत आते हैं।
The Vedic education system refers to Vedas, six Vedangas, Upanishads, six Darshans, Purana, Tarkashastra. Vedic education के अंतर्गत हमें ये सारी चीज़ें पढ़नी होती थी, जिसमें से क्या होता था, वेद, चार वेद हमें पढ़ने पड़ते थे, वेदांग छह थे वो हमें पढ़ने पड़ते थे, उपनिषद पढ़ना पड़ता था, दर्शन जो थे दर्शनों को पढ़ना पड़ता था, पुराणों को पढ़ना पड़ता था और तर्कशास्त्र को पढ़ना पड़ता था। तो ये सारे हमारे क्या हुआ करते थे, सब्जेक्ट्स हुआ करते थे वैदिक एजुकेशन के समय में। अगर बात करें वेदांग की, तो वेदांग में फोनेटिक आता है, रिचुअल नॉलेज पढ़ाई जाती थी, ग्रामर पढ़ाया जाता था, गैटिक्स पढ़ाई जाती थी, एस्ट्रोनॉमी, मैट्रिक्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़ाई जाती थी। इसके अलावा जो छह दर्शन थे हमारे वो कौन-कौन से थे, जैसे न्याय दर्शन हो गया, वैशेषिक दर्शन हो गया, सांख्य दर्शन हो गया, योग दर्शन, मीमांसा दर्शन और वेदांत, ये सारे भी हुआ करते थे। इसके अलावा पुराण पढ़ाए जाते थे, जो 108 पुराण थे वो पढ़ाए जाते थे, और तर्कशास्त्र का मतलब था लॉजिक, तो लॉजिकल रीजनिंग भी उस समय सिखाई जाती थी, जो कि आज भी हमारे higher education का पार्ट है। वैदिक काल में जो हमारी मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन लैंग्वेज हुआ करती थी वो कौन सी थी, संस्कृत, यानी कि जो ज्ञान दिया जाता था वो संस्कृत भाषा में दिया जाता था। ठीक है, knowledge was passed on orally from one generation to another in ancient India. अगर हम बात करें प्राचीन भारत की, तो प्राचीन भारत में कागज, पेन, पेंसिल इनका यूज़ ना हो करके जो ज्ञान था वो डायरेक्टली ट्रांसफ़र किया जाता था, वो भी ओरली। ठीक है, बोल बोल कर जो टीचर था वो अपने स्टूडेंट्स को बोल बोल कर सारी कुछ चीज़ों को सिखाता था, और जो बच्चे थे वो उन सारी चीज़ों को ही मगअप कर लेते थे, यानी कि उन्हीं सारी चीज़ों को रट लिया करते थे। फिर जब उनमें से कोई टीचर बनता था तो वो अपने स्टूडेंट्स को उसी तरीके से सिखाता था, यानी एजुकेशन जो हुआ करती थी वो किस तरीके से आगे बढ़ती थी, ओरली आगे बढ़ा करती थी। अब देखते हैं education involve the comprehension of three basic stage involve in the process. तीन तरीके के प्रोसेस हुआ करते थे। क्यों? जब हम चीज़ों को सुन रहे हैं तो क्या-क्या हमें करना है। ठीक है, पहला श्रवण। चूंकि एजुकेशन जो थी पूर्णतः किस पर आधारित थी, ओरली दी जाती थी। ठीक है, एजुकेशन जब ओरली दी जाएगी तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, सुनना होगा। इसी को हम क्या कहते हैं, श्रवण। Stage of acquiring knowledge of Shrutis by listening. Shruti का मतलब यहाँ पर क्या है, श्रुतिज का मतलब होता है वेद। जो वेद होते थे उनका जो ज्ञान दिया जाता था वो ओरली दिया जाता था, यानी कि सुना सुना करके दिया जाता था, इसीलिए जो वेद हैं उन्हें श्रुति भी कहा जाता है। ठीक है, तो जो स्टेज ऑफ एक्वायरिंग नॉलेज है वो क्या कहलाएगी, श्रवण कहलाती है। अगला आता है मनन। मनन का अर्थ क्या होता है, meaning people to think, analyse themselves about what they heard. ठीक है, मतलब जो कुछ उन्होंने सुना, किससे सुना, अपने टीचर से जो कुछ भी उन्होंने सुना है उस पर सोचें, थोड़ा विचार करें, एनालाइज करें। ठीक है, assimilate the lesson taught by their teacher and make their own inferences.
जो भी बच्चों को पढ़ाया गया है, टीचर ने जो कुछ भी पढ़ाया है, बच्चे उसे क्या करें, आत्मसात करने की कोशिश करें, साथ ही साथ अपने जो एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, उनके साथ में उसे कोरिलेट करते हुए चीज़ों को अच्छे से कंठस्थ कर लें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, श्रवण करेंगे, फिर उसके बाद मनन करेंगे। अगला आ जाता है निदिध्यासन। निदिध्यासन क्या होता है? Meaning comprehension of truth and apply into the real life, यानी कि जो चीज़ हमने पहले सुनी थी, फिर हमने उसका चिंतन किया, मनन किया। जब चिंतन मनन करने के बाद वो हमारे दिमाग में बस गई, फिर हमने उसको अप्लाई करना स्टार्ट किया रियल लाइफ में, और इसी को क्या कहते हैं, निदिध्यासन। यानी कि एजुकेशन को कॉम्प्रिहेंड करने के तीन तरीके थे। सबसे पहले सुनना, फिर उसके बाद मनन करना और उसके बाद निदिध्यासन करना। ठीक है, श्रवण में हम चीज़ों को सुनते थे, मनन में हम जो चीज़ें हमने सुनी हैं उस, उसका क्या करते थे, चिंतन मनन किया करते थे, और निदिध्यासन में उन सारी चीज़ों को अप्लाई करके देखते थे रियल लाइफ में वो चीज़ें काम कर रही हैं या नहीं। ठीक है, अगला आ जाता है knowledge was divided into two broad streams as given below. तो जो उस समय की शिक्षा थी वो दो भागों में विभक्त थी। कौन-कौन से दो भाग हैं? पहला आ जाता है द पार विद्या और दूसरी है अपार विद्या। ठीक है, पार विद्या का मतलब है जो इस संसार से बिल्कुल दूर की बात करे। ठीक है, the knowledge and the spiritual wisdom, यानी आत्मा से परमात्मा की जब बात होने लगती है तो वो पार विद्या में आ जाती है, यानी इस संसार से दूर की बात की जा रही है, तो क्या हो जाती थी वो पार विद्या। और अपार विद्या मतलब जो इस संसार के अंदर रहे, यानी कि ये लोअर नॉलेज होती थी और सेक्युलर साइंसेस की बात ये किया करती थी। अगर हम बात करें पार विद्या की, तो पार विद्या में मनुष्य को क्या किया जाता था, इस तरीके से पढ़ाया जाता था या इस तरीके से समझाया जाता था कि वो आत्मा से परमात्मा के मिलन की बात करते थे इसमें। ठीक है, लेकिन अपार विद्या में हम क्या करते थे, अपार विद्या में जो ज्ञान दिया जाता था वो इस संसार में किस तरीके से हमें जीना है, संसार में हम किस तरीके से अपना भरण पोषण करना है, ये सारी चीज़ें हमें अपार विद्या के अंतर्गत समझाई जाती थी। ठीक है, अगला आता है Vedic education, special attention was paid to correct pronunciation of word, पद और इवन लेटर्स। सबसे पहले क्या होता था कि जब VEDIC EDUCATION SYSTEM में सबसे ज़्यादा जो ध्यान दिया जाता था वो किस चीज़ पर दिया जाता था, वो इस चीज़ पर दिया जाता था कि कोई भी चीज़ जो बोलें आप वो करेक्ट बोलें। ठीक है, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन करें किसी वर्ड का, जो भी पद दिया हुआ है, पद का मतलब होता है कोई शब्द। ठीक है, तो कोई शब्द दिया है उसे आप सही से बोलें, या कोई लेटर अगर लिखा हुआ है तो उसे भी आप सही से प्रोनाउंस करें। तो प्रोनाउंसिएशन पर सबसे ज़्यादा ध्यान कब दिया जाता था, VEDIC EDUCATION SYSTEM के समय में। Pure oral teaching, oral teaching जैसा कि मैंने अभी बताया था कि टीचर जो था वो सारी चीज़ों को बोल करके अपने स्टूडेंट्स को समझाता था और बच्चे उसे ग्रहण कर लेते थे। ठीक है, और was regarded as a purely Vedic और इसे ही क्या कहा जाता था? प्योरली वैदिक मेथड कहा जाता था। The second method of teaching was chintan. जो दूसरा था वो कौन सा था? चिंतन मेथड था, जिसमें क्या होता था कि कोई चीज़ उन्हें बताई जाती थी तो वो उसके बारे में सोचते रहते थे, सोचते रहते थे और फिर एक नई चीज़ का निर्माण करते थे या नया नया कुछ निकाल करके उससे लाते थे। So primary subject of education was mind itself. Vedic education के समय में सबसे बड़ी खास बात ये थी कि जो दिमाग था उस दिमाग को सेंटर पे रखा जाता था। सेंटर का मतलब यहाँ पर यह है कि ये माना जाता था कि मनुष्य का जो दिमाग है उसमें सारी चीज़ें स्टोर करनी है और फिर उसी से बाद में उसे बाहर लाना है, तो माइंड को सेंटर पे रखा जाता था, ठीक है। The admission criteria were moral fitness and unimpeachable conduct. जो एडमिशन होता था वो किस तरीके से होता था? तो VEDIC EDUCATION के समय में सभी को तो शिक्षा का अधिकार नहीं था, ठीक है। चार वर्ण हुआ करते थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो शूद्रों को शिक्षा का अधिकार ही नहीं था। बचे कितने? तीन वर्ण। इनको शिक्षा का अधिकार तो था, लेकिन उसमें भी कुछ चीज़ें ये थी कि जब बच्चा एजुकेशन के लिए जाता था तो चेक किया जाता था कि उसमें नैतिकता कितनी है, ठीक है, और कहीं बच्चा गलत आचरण का तो नहीं है, ठीक है। अगर ये सारी चीज़ें परफेक्ट पाई जाती थी तो ही उसे क्या किया जाता था, उसे एजुकेशन के लिए तैयार किया जाता था, यानी एजुकेशन उसे दी जाती थी, अन्यथा उसे एजुकेशन नहीं दी जाती थी। The disciple of brahmacharya was compulsory, ठीक है। अगर कोई बच्चा एजुकेशन के लिए जा रहा है तो सबसे बड़ा जो पॉइंट होता था कि उसे ब्रह्मचर्य का पालन करना है, ठीक है। अगला आता है it was one of the sacred duties of people to serve its preceptor. इसका मतलब क्या होता है कि जो भी स्टूडेंट है, ठीक है, उसकी जो सबसे बड़ी ड्यूटी होती थी कि जो जो गुरु है उनका क्या करे, उनकी सेवा में हमेशा हाजिर रहे। इसके अलावा जो ब्रह्म संघ हुआ करते थे तो Brahma Sangh was the opportunity for student to acquire higher knowledge. तो ब्रह्म संघ जो बनाए जाते थे, ब्रह्म संघ क्या होता था, बच्चों के लिए एक अपॉर्चुनिटी होती थी कि वो हायर नॉलेज को एक्वायर कर सकें, ठीक है। The admission of student was made by a formal ceremony, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि एडमिशन की जो प्रक्रिया है वो एक फॉर्मल तरीके से की जाती थी, यानी उसका एक तरीका होता था और उसे क्या कहा जाता था, उपनयन संस्कार कहा जाता था। उपनयन संस्कार यानी कि इसे कहा जाता था initiation. In the new home of guru. अब इसके बाद बच्चे को अपना घर त्यागना होता था और गुरु के घर में रहना पड़ता था, यानी जिसके, जिससे उसे शिक्षा लेनी है उसी के घर में जाकर के उसे रहना पड़ता था, ठीक है। गुरु, गुरु माता और गुरु भाई बहन, इन सब के बीच में उसे रहना पड़ता था और शिक्षा को ग्रहण करना पड़ता था।
उपनयन संस्कार के बाद he had a second birth and was called Dvij और ट्वाइस बोर्न। जब ये उपनयन संस्कार होता था तो उपनयन संस्कार के बाद माना जाता है जब बच्चे में विद्या का आरंभ होता है, यानी कि उसमें एक नए जीवन की उत्पत्ति होती है, यानी कि उसका एक नया जीवन प्रारंभ होता है, इसीलिए उसे द्विज या फिर ट्वाइस बॉर्न भी कहा जाता है। जिनका भी उपनयन संस्कार होता है, यानी कि वो लोग कैसे हो जाते हैं, द्विज हो जाते हैं। किस तरीके से? पहली बार जब उन्होंने अपनी माँ के गर्भ से जन्म लिया और जब उन्होंने शिक्षा प्राप्ति के लिए उपनयन कराया तो उनको दोबारा जन्म माना जाता है। ठीक है। Education would start at the age of five with a ceremony called the Vidyarambh. ठीक है, विद्यारंभ कब होता था? पाँच साल की आयु में विद्यारंभ करा दिया जाता था, यानी कि घर में बच्चे से क्या करवाया जाता था? स्लेट पे ओम लिखवाया जाता था। ठीक है, स्लेट पे बच्चे से क्या लिखवाया जाता था? ओम लिखवा करके पढ़ाई की स्टार्टिंग कराई जाती थी, उसे विद्यारंभ कहा जाता था। ठीक है, अब brahmacharin after finishing his education is eligible to become a grihastha और हाउस होल्ड। एजुकेशन के दौरान आप ब्रह्मचारी थे और एजुकेशन पूरी करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन हैं। पहला, या तो आप एजुकेशन को आगे कंटिन्यू करें, यानी कि और higher education की तरफ जाएँ, या फिर आप गृहस्थ जीवन में प्रवेश कर जाएँ। तो इस तरीके से दो चीज़ें होती थी, यानी दो ऑप्शन आपको दिए जाते थे। तो बहुत सारे लोग गृहस्थ आश्रम को चूज कर लेते थे और बहुत सारे लोग क्या करते थे, आगे higher education में चले जाते थे। ठीक है। There was a high standard of learning for women also. In house they might learn music and dancing. होता क्या था, महिलाओं को भी शिक्षा के अधिकार थे। ठीक है, जिस तरीके से पुरुषों को शिक्षा दी जाती थी उसी तरीके से वैदिक काल में किसको, महिलाओं को भी शिक्षा दी जाती थी। लेकिन बाद में आते आते उत्तर वैदिक काल तक आते आते इस शिक्षा में कुछ परिवर्तन देखे गए और महिलाओं को शिक्षा से वंचित किया जाने लगा। और धीरे धीरे करके हम देखते हैं आगे के समय में कि महिलाएँ शिक्षा से वंचित हो गईं। लेकिन वैदिक समय में महिलाओं को शिक्षा के अधिकार थे, लेकिन सभी को नहीं थे। जो रॉयल फैमिलीज हुआ करती थी, जो बड़े घराने हुआ करते थे, उनको ही शिक्षा के अधिकार थे। साथ ही जो म्यूज़िक की और डांसिंग की शिक्षा थी वो उन्हें घर पर लेनी होती थी, इसके लिए कोई स्कूल वहाँ पर नहीं चलाया जाता था। They had to undergo the upnayan ceremony. तो महिलाओं का भी क्या होता था, उपनयन संस्कार होता था और उन्हें भी क्या करना होता था, सेलिबेसी को फॉलो करना पड़ता था। ठीक है, अगला आ जाता है there were two classes of educated women as stated below. Womens के दो क्लास पाए जाते हैं, पहला आ जाता है सद्योदवास और दूसरा आता है ब्रह्मवादिनीस। सद्योदवास की अगर बात करें तो they are people who prosecuted studies till their marriage. वो महिलाएँ जो शिक्षा सिर्फ तब तक लेती थीं जब तक उनकी शादी ना हो जाए, यानी शादी होने से पहले तक जो महिलाएँ शिक्षा लेती थीं उन्हें सद्योदवास कहा जाता था। लेकिन जो आजीवन शिक्षा लेती रहती थी महिलाएँ, उन्हें ब्रह्मवादिनीज कहा जाता था। ठीक है, तो ब्रह्मवादिनीज कौन थी? They are the people who did not marry and pursue study throughout their lives. अपने पूरे जीवन पर्यंत वो शिक्षा ग्रहण करती रहती थी, तो ये आ जाती हैं ब्रह्मवादिनीज। ठीक है, Women sages were called Rishikas. जो महिला साधु हुआ करती थी उनको क्या कहा जाता था? ऋषिका कहा जाता था, और जो पुरुष साधु हुआ करते थे उनको ऋषि कहा जाता था। ठीक है, इसके अलावा जो स्कॉलरली वुमेन्स उस समय थी उनमें से दो के नाम हमें देखने को मिलते हैं, मैत्रेयी और गार्गी। मैत्रेयी और गार्गी दो महिलाएँ थीं जो विदुषी महिलाएँ थीं, जिनका जिक्र हमें वैदिक काल में देखने को मिलता है। ठीक है, the ultimate aim of education emerged as चित्त वृत्ति निरोध। चित्त वृत्ति निरोध का अर्थ क्या होता है? अपने मन पर काबू करना। चित्त का मतलब होता है मन, वृत्ति का मतलब होता है जो वो विचलन करता है, और निरोध का मतलब है उसे रोकना। ठीक है, यानी कि अपने मन पर कंट्रोल करना, which is the control of mental activities connected with the concrete world. ये जो संसार है, ये जो भौतिक जगत है, इसमें रहते हुए अपने मन पर काबू पाना ही क्या है? चित्त वृत्ति निरोध है, या the ultimate aim of education है। वैदिक कालीन एजुकेशन का जो मेन एम था वो क्या था? वो ये था कि इस संसार में रहते हुए हमें अपनी चित्त वृत्ति पर क्या करना है? कंट्रोल करना है, यानी अपने मन पर कंट्रोल करना है, अपनी मेंटल एक्टिविटीज़ पर कंट्रोल करना है। ठीक है, हमें क्या सोचना है, हमें किस तरीके से सोचना है, हमें ज़्यादा भौतिकवादी नहीं होना है। तो इन सारी चीज़ों का ही क्या था, एम हुआ करता था वैदिक एजुकेशन में। ठीक है, अब बात करते हैं वेदों पर। तो वेद क्या थे? क्योंकि वेद जो था सब्जेक्ट हुआ करते थे, एज अ सब्जेक्ट उन्हें पढ़ाया जाता था कब? वैदिक समय में। ठीक है, तो अब बात करते हैं वेदों पर। The word Veda means knowledge. Veda का अर्थ होता है नॉलेज और नित्य का अर्थ होता है रूटीन। तो जो वेद होते थे वो रूटीन में पढ़ाए जाते थे। ठीक है, यानी कि नॉलेज आपको रूटीन वे में दी जाती थी। They are basic to life and four in numbers. ये जो थे हमारे जीवन पर आधारित हुआ करते थे और इनकी संख्या कितनी है? चार है। यानी वेदों की संख्या कितनी है? चार है, और ये हमारी जीवन से ही जुड़े हुए हुआ करते थे। साथ ही साथ वेद का अर्थ होता है नॉलेज यानी कि ज्ञान। ठीक है, और ये नित्य रूप से पढ़ाए जाते थे। तो जो पहला वेद आता है वो कौन सा है? वो आता है Rigveda. It is the earliest work of all Indo European language and humanity that comprises plain living and high thinking. यहाँ पर क्या आ जाता है कि ऋग्वेदा जो है सबसे प्राचीन कार्य है किनका? इंडो यूरोपियन लैंग्वेज। जितनी भी भारोपीय भाषाएँ हैं, भारोपीय का मतलब क्या होता है? भारतीय और यूरोपीय का मिक्सचर है जिससे बनता है भारोपीय। तो जितनी भी भारोपीय भाषाएँ हैं, तो संस्कृत कैसी भाषा है? संस्कृत एक भारोपीय भाषा है। ठीक है, तो जितनी भी भारोपीय भाषाएँ हैं उनमें से जो सबसे पहले लिखा गया वो क्या था? ऋग्वेद। ठीक है, तो ऋग्वेद क्या है? प्राचीनतम ग्रंथ है। ठीक है, ऋग्वेद से पुराना अभी तक कोई भी ग्रंथ प्राप्त नहीं हुआ है। ऋग्वेद के बाद जिंद अवेस्ता भी लिखी गई, लेकिन सबसे प्राचीन क्या है? ऋग्वेद है। ठीक है, और ऋग्वेद जो है वो क्या दिखाता है कि मानव सभ्यता के प्लेन लिविंग और हाई थिंकिंग को दिखाता है। ये बताता है कि सादा जीवन और उच्च विचार किस तरीके से होते हैं या किस तरीके से पाए जाते हैं। वो सारी चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिलती हैं? ऋग्वेद में। Rigveda is collection of 1028 hymns. 1028 इसमें क्या है? हाइम्स हैं। हाइम्स का मतलब क्या हो जाता है? हाइम्स का मतलब होता है सूक्त। ठीक है, तो ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? 1028 सूक्त इसमें दिए हुए हैं। ऋग्वेद के बाद आता है Samaveda. Samaveda is a collection of verses from the Rigveda for liturgical purpose. ठीक है, liturgical is the participation of people in the work of God. Samaveda क्या था? सामवेद का अर्थ है कलेक्शन ऑफ वर्स। जो भी ऋग्वेद में लिखा हुआ था उसको पोएटिक फॉर्म में, या हम ये कह सकते हैं कि उसको गाने के रूप में कहाँ हमें देखने को मिलता है? सामवेद में मिलता है। भारतीय संगीत जो है उसकी उत्पत्ति भी कहाँ से होती है? सामवेद से। ठीक है, तो ऋग्वेद में जो हमारे सूक्त दिए हुए हैं उनको गाने के तौर पर कहाँ पर दिया हुआ है? सामवेद में दिया हुआ है। और गाने के माध्यम से ही हम क्या करते थे, गाने का मतलब यहाँ पर ये नहीं कि कोई गाना लिखा हुआ करता था, लेकिन नहीं, किसी पोएटिक फॉर्म में लिखे जाते थे जिससे बोलने में उनको आसानी रहे, तो वो सारी चीज़ें सामवेद में लिखी जाती थी। और गा गा करके क्या किया जाता था, देवताओं को बुलाया जाता था या देवताओं को प्रसन्न किया जाता था। ठीक है, इसके बाद आता है Yajurveda. It is the collection of prose mantras through the duty of chanting the hymns on the occasion of sacrifice was mainly undertaken by Hotri, the first order of priesthood. Yajurveda जो था उसमें क्या होता था, उसमें पोएटिक फॉर्म में लिखी जाती थी, किसमें? सामवेद में। यजुर्वेद में प्रोज के फॉर्म में लिखी जाते थे हाइम। और यजुर्वेदा का मतलब होता है यज्ञ से। यज्ञ के समय जो गाए जाने वाले मंत्र हुआ करते थे वो इसमें, इसके अंतर्गत लिखे होते थे। साथ ही साथ यज्ञ किस तरीके से होगा, यज्ञ वेदिकाएं कैसी बनाई जाएंगी, ठीक है, और साथ ही साथ इसमें ज्योमेट्री का भी हमें प्रयोग देखने को मिलता है। किसमें? यजुर्वेद में। यजुर्वेद को पढ़ने वाले को क्या कहा जाता था? होत्री कहा जाता था। ठीक है, इसके बाद आ जाता है Atharvaveda. The Atharvaveda is thoroughly secular in character. जो अथर्ववेदा है ये धार्मिक ना होकर के कैसा है, धर्म निरपेक्ष हो जाता है। ठीक है, इसके बारे में क्या-क्या बताया गया है, इसमें बहुत तरीके के डिस्क्रिप्शंस प्राप्त होते हैं, आर्ट और साइंस के बारे में बताया गया है, साथ ही साथ इसमें काले जादू के विषय में भी बताया गया है। ठीक है, तो अथर्ववेदा जो है वो बहुत बाद में लिखा गया है और सबसे लास्ट में लिखे होने की वजह से क्या होता है कि इसमें सेक्युलर कैरेक्टर्स ज़्यादा पाए जाते हैं। ठीक है, ये सारा जो था वो VEDIC EDUCATION SYSTEM का पार्ट था। अब बात कर लेते हैं पोस्ट VEDIC EDUCATION की। Post Vedic education also continued with the three types of institutions, namely gurukul, parishad और सम्मेलन। तो जो आगे के एजुकेशन सिस्टम आए यानी कि पोस्ट वैदिक, पोस्ट वैदिक का मतलब होता है जब VEDIC EDUCATION का ह्रास हुआ उसके बाद, वैदिक युग के बाद जो उत्तर वैदिक काल आया उसमें शिक्षा किस तरीके से दी जाने लगी वो इसमें आता है। ठीक है, तो VEDIC EDUCATION SYSTEM में हमने देखा था कि गुरुकुल हुआ करते थे, तो उत्तर वैदिक काल में भी गुरुकुल हुआ करते थे, परिषद होती थी और सम्मेलन बुलाए जाते थे। इसके माध्यम से एजुकेशन उत्तर वैदिक काल में भी दी जाती थी। लेकिन उत्तर वैदिक काल में जो एक परिवर्तन, बड़ा सा परिवर्तन देखा गया वो ये था कि महिलाओं को शिक्षा के अधिकार से धीरे-धीरे वंचित करना शुरू कर दिया गया, जो कि शूद्र काल तक आते-आते पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया गया। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर पसंद आया होगा। लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कर लें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।